हेलो दोस्तों आज बनाएंगे हम लोग गूगली का सब्जी अभी अभी तालाव से पकड़ के लाया फ्रेस कूगली कितने सुन्दर सा देखिए यह बहुत ही हेल्दी होता है सेथ के लिए बहुत कम दन जानते है इसको खाने के लिए तो इसका रेसिपी आज बनाएंगे अब इसको हम लोग थोड़ा पानी में उबा लेंगे, अब शुबह गिया था हम लोग तालाव में, इसको पकड़ के लाया, इसका बहुत ही टेस्टी सबजी बनता है, इसमें से थोड़ा सा पॉटेटर डाल के, अच्छा से आज इसका सबजी बनेगा, तो चले शुरू करते आज फैले बोल, बॉयलिंग करते, गैस में थडा सा कड़ाई में, पानी डाल के पानी को गरम कर रहा हूं, फिर इसमें डालेंगे गूगली, शाबद गूगली डाल के इसको उबा लेंगे, इसमें डाल देता है गूगली सारे को, थोड़ा सा उपर से आप चाहे तो नमक भी आड़ कर सकते हैं मैं ऐसे उबाल रहाँ कि अच्छा से उबाल लिजे थोड़ा सा मेडिया माच पर इसके बाद धक्कन लागए छोड़ दीजे अब इसका प्रिपारेशन कर रहे हैं पहले थोड़ा साब आलू को मैंने पॉटेट बारिक बारिक चॉप्ट कर लिया था फिरिश में से जैसे हम लोग चिकन बनाते उस तरह से इसका मासला बनाया इस मसला बनाना के बाद इसमें आलू और पॉटेटो और गूगली को एक सांथ अच्छा से भुनाई कर रहा हूं इसको जितना अच्छा भुनाई करेंगे इसका स्मेल निकल जाएगा और इतना ज़्यादा टेस्टी होगा बहुत ही हिल्दी होता है घर्वाडीस यह हम लोग का गूगली आज का गूगली का सबजी बनके तैयार हो चुका है इसको आप इसमें कट्री में रखते और बाद में और रुसेंगे गर्मा गर्म राइस के साथ इसका सबजी बहुत ही अच्छा लगता है आप भी घर में इस तरह से बनाईए और इसका स्वात लीजिए